ssc से जुड़ी हुई सारी न्यूज़ और फ्री ऑनलाइन कोचिंग के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचने के लिए।
तो hi friends, welcome to SSC mindset. एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है ssc माइंडसेट में। और आखिरकार हमारी ये फिज़िक्स की लास्ट वीडियो है। इस वीडियो में हमारे फिज़िक्स का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, जो भी अभी तक रिमेनिंग है, ठीक है। उसके बाद मैं सिर्फ एमसीक्यूज़ और क्वेश्चंस की वीडियो डालता रहूँगा इस, इसी प्लेलिस्ट के अंदर फिज़िक्स से जुड़े हुए, ठीक है। और केमिस्ट्री में भी तीन रह गए हैं, ज़्यादा नहीं रह गए हैं, ऐसे ही दो तीन हमारे इकॉनमी में भी रह गए हमारे, ठीक है, तीन चार इससे ज़्यादा नहीं रह गए हैं। तो पर आज हमारा फिज़िक्स ख़त्म हो रहा है फाइनली, तो पूरा देखिएगा इस वीडियो को। इसके अंदर हम बात करेंगे Light के बारे में, Lenses के बारे में, ठीक है, और भी कई सारे छोटे छोटे टॉपिक हैं, मैग्नेटिज्म के बारे में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बारे में, ठीक है। तो पूरा देखिएगा इस वीडियो को। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई वक्त गए हुए हमारा फिज़िक्स का लास्ट वीडियो पार्ट ट्वेल्व, ठीक है। तो अगर बात करें, देखिए सबसे पहले कि Light, Light क्या होती है, ठीक है। Light travels in a straight line, ठीक है, Light एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, ठीक है। This property of light is called rectilinear propagation of light, ठीक है। और जो इसका सीधा ट्रेवल करने की जो प्रॉपर्टी होती है, भाई सीधी चल रही है, इसको रेक्टिलिनियर प्रोपिगेशन ऑफ Light कहते हैं, ठीक है। बट Light डेविएट हो सकती है, ठीक है, ये खुद से नहीं जाती कि यार इसका वेव ऐसे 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 मोशन हो, एकदम सीधी जाती है। पर अगर इसके सामने कोई हम चीज़ लिया है, जैसे Mirror लिया है, तो Light डेविएट हो सकती है ऐसे, ठीक है, किसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, या फिर रिफ्लेक्ट हो सकती है, रिफ्रैक्ट हो सकती है, ठीक है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम पे, वो डिपेंड करता है उसकी डेंसिटी के ऊपर, ठीक है। और उसके बाद आता है हमारा, देखिए दो फिनोमेना होते हैं, एक तो होता है रिफ्रैक्शन और एक होता है रिफ्लेक्शन, ठीक है, लाइट्स के ऊपर। तो अब बात करेंगे पहले रिफ्रैक्शन के बारे में कि रिफ्रैक्शन क्या होता है। The phenomena due to which a ray of light deviates from its path at the surface of separation of two medium when the ray of light is traveling from the one optical medium to another optical medium is called refraction of light, ठीक है। तो वो क्या कह रहा है, देखिए एक वो फिनोमेना जब कोई Light होती है वो डेविएट या मतलब अपनी पाथ से भटक जाती है या मुड़ जाती है कुछ एंगल पे, ठीक है, कब, जब कोई एक Light किसी एक सरफेस से दूसरे सरफेस में जा रही है या फिर एक मीडियम से दूसरे मीडियम में घुस रही है, जैसे पानी से हवा में या फिर पानी से कांच में, ऐसे ऐसी अलग अलग मीडियम में जब वो ट्रेवल करती है तो वो कुछ डेविएट हो जाती है। उसी डेविएशन को फॉर्म फिनोमेना को हम रिफ्रैक्शन ऑफ Light कहते हैं, ठीक है। उसके बाद है rules of deviation of rays. देखिए इसमें सिर्फ दो ही रूल्स हैं, ज़्यादा नहीं मैं बोलूँगा, ठीक है, एक छोटी से रूल्स हैं, आपको ज़्यादा उसमें डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। पहला तो ये कि when a ray of light travels from optically less dense medium to an optically more dense medium, it bends towards the normal at the surface of the separation of two medium. ठीक है, तो देखिए पहली बात तो ये समझिए कि एक ही आपका एयर वाला, ठीक है, एयर वाला सरफेस है, एक है आपका ये ग्लास वाला है, ठीक है, ये दो मीडियम हो गए। तो अगर कोई भी Light जा रही है यहाँ से, ठीक है, और ये हमारा नॉर्मल है, मतलब जो परपेंडिकुलर होगा किसी भी सरफेस के, ठीक है, तो जो मीडियम तुम्हारा ज़्यादा डेंसर होगा, मतलब जैसे ये हमारा ज़्यादा डेंसर है, तो जो Light होगी ना वो नॉर्मल की तरफ मुड़ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ थी, यहाँ से यहाँ आ गई, ठीक है, नॉर्मल की तरफ मुड़ गई, ठीक है। तो ये पहला आपका प्रॉपर्टीज़ है कि अगर कोई भी Light हमारी आती है किसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, तो जो डेंसर मीडियम है उसकी तरफ हमारी Light मुड़ जाएगी, ठीक है, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या कह रही है कि जब कोई Light हमारी डेंसर मीडियम से लेस डेंसर मीडियम में जाती है, देखिए पहले तो क्या था, एयर से ग्लास के अंदर थी, पर अगर ग्लास से एयर में जा रही है, मतलब कम डेंसिटी वाले एरिया में जा रही है लार्ज डेंसिटी वाले एरिया से, तो जो हमारी Light होगी ना वो नॉर्मल से दूर चली जाएगी। मतलब पहले ऐसे जानी थी पर वो दूर होके यहाँ से यहाँ पर आ गई, ठीक है, ये दूसरी प्रॉपर्टी है। तीसरा क्या है, when a ray of light, ठीक है, वो ये है, जब कोई भी Light अगर बिल्कुल सीधी नॉर्मल के बराबर अगर डिफ्रैक्ट करती है या फिर एंटर करती है किसी भी मीडियम में, ठीक है, या एंटर करती है, ठीक है, लेस डेंसर से या डेंसर मीडियम में, या डेंसर मीडियम से लेस डेंसर मीडियम में, अगर वो परपेंडिकुलर सरफेस के, तो उसमें कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होगा, कोई भी डेविएशन नहीं होगा, ठीक है। अगर वो एकदम ऐसे सीधी जाएगी कि एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, ठीक है। अब देखिए, अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन। देखिए लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन क्या कहता है, ठीक है, इसके अंदर भी सिर्फ दो पॉइंट हैं, ठीक है। पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि जो भी देखिए जो आपकी इंसिडेंट रे है ये वाली रे, प्लस जो आपकी नॉर्मल रे है ये वाली रे, और जो आपकी रिफ्रैक्टेड रे है, ठीक है, ये वाली रे, ये एक ही प्लेन पे लाई करते हैं। एक प्लेन कौन सा, ये वाला प्लेन, ठीक है, इसी प्लेन पे लाई करते हैं और सेम पॉइंट पे भी होकर गुजरते हैं, ठीक है, सेम पॉइंट पे रहते हैं। तो ये कह रहा है आपका पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है कि अगर आप इस सर्कल से, इस पॉइंट से कोई एक सर्कल खींचते हैं, ठीक है, देखिए ये सर्कल जा रहा है, उसका रेडियस कितना भी हो ये मायने रखता, वो इंसिडेंट रे और नॉर्मल को इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है, तो वो ये कह रहा है, ठीक है। ये दो पॉइंट थे हमारे लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन के अंदर।
उसके बाद आता है लेटरल डिस्प्लेसमेंट। अब देखिए लेटरल डिस्प्लेसमेंट क्या कह रहा है, the perpendicular shift in the path of incident ray with respect to the emergent ray while emerging from a block of some optical medium is called lateral displacement. ठीक है, तो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि देखिए मान लीजिए मैं आपको पीछे डायग्राम में ले चलता हूँ पहले। ठीक है, तो जैसा ये डायग्राम है, ये आपका इंसिडेंट रे है, ये आपकी इमरजेंट रे है। ठीक है, अभी लगभग दोनों पैरेलल से ही जा रहे हैं। ठीक है, और लेटरल डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जब आपकी ये इंसिडेंट रे इस इमरजेंट रे के परपेंडिकुलर शिफ्ट होने लग जाती है, मतलब या तो इस साइड, ठीक है, या फिर इस साइड उसके परपेंडिकुलर होने लगती है, वो आपका लेटरल डिस्प्लेसमेंट कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है हमारा कि lateral displacement increases with the increase in the thickness of the glass. जैसी जैसे ग्लास की थिकनेस बढ़ेगी वैसे वैसे आपका इंसिडेंट रे या फिर जो आपका इमरजेंट रे होगा वो ज़्यादा टेढ़ा होता चला जाएगा, तो आपका लेटरल डिस्प्लेसमेंट भी ज़्यादा इंक्रीज होगा। ठीक है, उसके बाद कह रहा है कि lateral displacement increases with the increase in the angle of incidence. ठीक है, तो लेटरल जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो इंक्रीज होगा कब, जब आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ेगा। एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या है, ये, ठीक है, ये हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस है, जब ये बढ़ जाएगा तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट भी हमारा बढ़ जाएगा। उसके बाद आता है रिफ्लेक्शन ऑफ Light. ठीक है, अब देखिए रिफ्लेक्शन ऑफ Light क्या कह रहा है, बिल्कुल रिफ्लेक्शन की तरह है पर ये थोड़ा उल्टा है। इसमें क्या है, Light एक मीडियम से दूसरे मीडियम में नहीं जाती, किसी एक Mirror से टकरा के वापस लौट जाती है। ठीक है, light is a form of energy which enables us to see object from which it comes. ठीक है, तो Light एक फॉर्म ऑफ एनर्जी होता है, ठीक है, जो हमें किसी भी चीज़ को देखने के लिए हेल्प करता है। ठीक है, ऑब्जेक्ट कैसे, जैसे हमारे जो सन है, लैंप है, कैंडल है, ठीक है, ये खुद की एक अपनी Light प्रोड्यूस करते हैं, तो हम इनको ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं। ठीक है, और जो ऑब्जेक्ट Light प्रोड्यूस नहीं करते हैं वो नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहलाते हैं। ठीक है, उसके बाद आता है नेचर ऑफ Light. देखिए नेचर ऑफ Light कैसा है, light consist of electromagnetic waves which do not require a material medium for their propagation. ठीक है, ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं जिनको कोई भी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है प्रोपेगेशन के लिए, मतलब मूव करने के लिए, इनको हवा की जरूरत नहीं है, इनको वाटर की जरूरत नहीं है, इनको आयरन की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये वैक्यूम में भी सफ़र कर सकती हैं। और जो स्पीड ऑफ Light होती है वो three into ten to the power eight metre per second होती है। उसके बाद आता है आपका रिफ्लेक्शन ऑफ Light. ठीक है, देखिए रिफ्लेक्शन ऑफ Light भी इसमें तीन प्रकार का हो सकता है, या तो एब्जॉर्ब हो सकता है, जब किसी देखिए कोई जब आपकी Light है वो किसी भी सरफेस पर गिरेगी तो तीन चीज़ें होती है, एब्जॉर्ब होगी, ट्रांसमिट होगी या रिफ्लेक्ट होगी। ठीक है, अब यहाँ पर एब्जॉर्ब और ट्रांसमिटेड नहीं होता, यहाँ क्या होता है, रिफ्लेक्शन होता है या रिफ्लेक्टेड होती है। ठीक है, कैसे वो आप देखिए, ये आपका लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन का पहला फर्स्ट लॉ क्या कह रहा है कि इंसिडेंट रे, नॉर्मल रे और रिफ्लेक्टेड रे, ये तीनों आपकी सेम साइड पे बिलोंग करती है, मतलब एक ही साइड पे रहेंगी सरफेस के। ठीक है, जो भी आपका Mirror है उसी ए, एक ही साइड में रहेंगी, दूसरी साइड नहीं रहेंगी। ठीक है, और सेकंड लॉ आपका क्या कहता है, सेकंड लॉ कहता है कि जो आपका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, ठीक है, ये वाला, ये एंगल ऑफ जो रिफ्लेक्शन है आपका, वो एंगल ऑफ इंसिडेंट के इक्वल होगा। ठीक है, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंट है, ये दोनों हमेशा इक्वल रहेंगे।
ठीक है, तो ये आपका सेकंड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। उसके बाद आता है आपका टाइप ऑफ इमेजेस। देखिए टाइप भी जो इमेजेस होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, रियल इमेजेस और वर्चुअल इमेजेस। ठीक है, अब रियल इमेजेस क्या होती हैं? The image which can be obtained on a screen is called real image. जो आपकी स्क्रीन पे आ जाए इमेजेस वो होती हैं रियल इमेजेस, और जो आपकी स्क्रीन पे नहीं आती उनको देखने के लिए हमें एक Mirror की ज़रूरत पड़ती है, वो होती हैं आपकी वर्चुअल इमेजेस। ठीक है, the image of our face, जैसे हमारा जो चेहरा होता है वो हम देखने के लिए Mirror इमेज या वर्चुअल इमेज का यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि Mirror का यूज़ करेंगे तो हमारी जो सामने दिखाई देगा, ठीक है, तो वो होता है आपका वर्चुअल इमेज। अब उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है, the position of image formed in a mirror. ठीक है, जो पोजीशन होती है इमेज की वो कैसे फॉर्म होती है Mirror में, the distance of image from mirror, distance of the object from mirror. ठीक है, जो हमारी डिस्टेंस है इमेज की Mirror से, वही डिस्टेंस होती है हमारी ऑब्जेक्ट की Mirror से। ठीक है, उसके बाद आता है लेटरल इन्वर्जन। लेटरल इन्वर्जन क्या कहता है आपका, मान लीजिए कि देखिए ये कोई फेस है आपका, ठीक है, तो वो क्या कह रहा है कि अगर आप Mirror में देखेंगे, ठीक है, तो जो आपका राइट साइड का जो होगा, ठीक है, आपका जो राइट साइड का जो कान होगा, ठीक है, वो क्या होगा आपका, देखिए रहा, then the right side of the object appears to be left side of the image. ठीक है, जो आपका राइट साइड का जो ऑब्जेक्ट होगा आपके, जैसे मान लीजिए आपका राइट साइड का जो कान है वो आपका लेफ्ट साइड शो होगा इमेज में। ठीक है, और जो लेफ्ट साइड की चीज़ होगी आपके इधर इमेज में वो आपकी रियल में राइट साइड की होगी। ठीक है, मतलब अपोजिट शो करता है। उसके बाद आता है reflection of light from curved surface. ठीक है, स्फेरिकल मिरर्स। अब स्फेरिकल मिरर्स कौन होते हैं वो आप देख लीजिए। वो क्या होता है, देखिए, when a parallel beam of light rays fall on a plane mirror, ठीक है, तो वो रिफ्लेक्ट करता है पैरेलल बीम को। ठीक है, जो Mirror होता है वो सिर्फ प्लेन Mirror वो सिर्फ डायरेक्शन चेंज करता है किसी भी इंसिडेंट रे का। ठीक है, उनको कन्वर्ज या डाइवर्ज नहीं करता है। अब कन्वर्ज और डाइवर्ज क्या होते हैं, देखिए, to bring the parallel rays of light closer together. ठीक है, जब कोई Light आई ढेर सारी ऐसी पैरेलल, ठीक है, और अगर वो किसी Mirror से टकरा के आपस में ऐसे जुड़ जाती हैं, ठीक है, तो वो आपका क्या कहलाता है, कन्वर्ज। पर अगर कोई Light ऐसे आई आपकी, ठीक है, ठीक है, तो फिर क्या आएगा इसमें, ऐसे देखिए ऐसे Light जाएंगी और जब वो Light ऐसे अलग अलग होने लग जाएं किसी Mirror से या किसी भी एक सरफेस से टकरा के ऐसी स्प्रेड हो जाएं, ठीक है, तो वो हमारा डाइवर्ज कहलाता है। ठीक है, तो देखिए अब होते हैं हमारे जो टाइप ऑफ स्फेरिकल Mirror. ठीक है, तो दो प्रकार के होते हैं, कॉनकेव Mirror और कॉन्वेक्स Mirror. ठीक है, तो अब कॉनकेव Mirror क्या होता है, देखिए कॉनकेव Mirror वो होता है जब आपका जो ये हिस्सा है, ठीक है, ये आपका ढका हुआ रहता है और जो लाइट्स होती हैं आपकी वो यहाँ पर आके टकराती हैं, ठीक है, इस वाले हिस्से में, अंदर वाले हिस्से में, ठीक है, तो ये आपका कॉनकेव Mirror कहलाता है, ठीक है। और जब आपका ये हिस्सा पेंटेड होगा, ठीक है, और आपकी लाइट्स यहाँ पर आके टकराएंगी, ठीक है, उभरे हुए हिस्से में, ये आपका कॉन्वेक्स Mirror होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए use of concave mirror. Concave mirror कहाँ कहाँ आपका यूज़ होता है। देखिए कॉनकेव Mirror जो होता है आपका टॉर्चेज में यूज़ होता है, ठीक है, सर्च लाइट्स में यूज़ होता है, व्हीकल हेडलाइट्स जो होती हैं उनमें यूज़ होता है, सेविंग मिरर्स में यूज़ होता है, प्लस डेंटिस्ट भी यूज़ करते हैं जिनसे उनको जो इमेज है वो थोड़ी बड़ी दिखाई दे, ठीक है। उसके साथ कॉन्वेक्स Mirror जो हमारा यूज़ होता है, जो सबसे फेमस और सबसे इंपॉर्टेंट है, वो है हमारा रियर व्यू Mirror. कार्स में, ट्रक्स में या बसेज में यूज़ होता है, ठीक है, रियर व्यू Mirror, जिससे हमें एक वाइड एंगल इमेज दिखाई देती है, जिससे हम ज़्यादा ही जजमेंट ले सकते हैं कार चलाते वक्त, ठीक है। उसके बाद आता है कि प्रिज्म क्या होता है, ठीक है। अब देखिए प्रिज्म भी इंपॉर्टेंट है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए यहाँ पर एक ऐसी एक ट्रायंगल टाइप का सा होता है प्रिज्म, ठीक है। A prism is a piece of glass और एनी अदर ट्रांसपेरेंट मटेरियल, ठीक है, ये जरूरी नहीं ग्लास का किसी भी मटेरियल का हो सकता है, which is bounded by the two triangular surfaces and three rectangular surfaces, ठीक है। इसमें तीन ट्रायंगुलर, दो ट्रायंगुलर सरफेस होती हैं और तीन आपकी रेक्टेंगुलर सरफेस होती हैं, ठीक है। जो रेक्टेंगुलर सरफेस होती हैं वो आपकी रिफ्रैक्टिंग फेसेस कहलाते हैं, ओके। और क्या कह रहा है, जो एंगल होता है आपका इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे के बीच में, वो आपका एंगल ऑफ प्रिज्म कहलाता है, ठीक। अब ये देखिए आपको इससे शायद ये समझ में आता है, angle between the incident ray, ठीक है, और emergent ray is called the angle of deviation, ठीक है। इंसिडेंट रे का और इमरजेंट रे का जो एंगल होता है वो आपका एंगल ऑफ डेविएशन कहलाता है। कौन सा, ये देखिए। और ये भी एक इक्वेशन जो आपको याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वैसे पूछा नहीं जाएगा पर कभी कभार पूछ लेता है कि angle of incidence plus angle of emergence is equal to angle of prism plus angle of deviation. देखिए ये Light यहाँ से गई, ठीक है, प्रिज्म में अंदर घुसती हुई यहाँ से यूँ गई, ठीक है, और ये आपकी एकदम नॉर्मल लाइन थी पर यहाँ नहीं गई, वो यहाँ गई, और फिर यहाँ से फिर जब वो अंदर से बाहर निकली तो फिर डाइवर्ट हुई और वो फिर यहाँ से ऐसे गई, ठीक है। तो अब देखिए जो आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो क्या है आपका आई, वो है ये, ठीक है। उसके बाद आता है आपका एंगल ऑफ इमरजेंस। अब एंगल ऑफ इमरजेंस कौन सा है आपका, ठीक है। अगर एंगल ऑफ इमरजेंस की हम बात करें तो आपका एंगल ऑफ इमरजेंस होता है ये, ठीक है, ये जो आपकी जो नॉर्मल लाइन में इनमें जो डिफरेंस हो रहा है ये, ठीक है, ये आपका एंगल ऑफ इमरजेंस है, ठीक है। और दूसरा आपका आता है एंगल ऑफ डेविएशन। देखिए देखिए एंगल ऑफ डेविएशन कौन सा है, ये आपका एंगल ऑफ इमरजेंस था, ठीक है, ये आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस था, ये है आपका एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक है, उसके बाद होता है आपका एंगल ऑफ प्रिज्म। ठीक है, अब एंगल ऑफ प्रिज्म क्या है आपका, ठीक है, एंगल ऑफ प्रिज्म है आपका ए, और इसमें कहाँ है, ठीक है, देखिए ये आपका ए, मैं नीचे देख रहा था ऊपर है वो, ये आपका ए, ये है एंगल ऑफ प्रिज्म। ठीक है, तो ये इक्वेशन इन एंगल्स पे डिपेंड रहती है। वैसे इतना को आपको इंपॉर्टेंट ये सब पूछेगा नहीं, जो इंपॉर्टेंट है वो आगे आने वाली चीज़ है। ठीक है, वो है ये। ठीक है, dispersion of light through a prism. ठीक है, जब कोई एक वाइट Light किसी प्रिज्म में होकर गुजरती है तो वो रेनबो के साथ कलरों में बढ़ जाती है। ठीक है, सबसे ऊपर रेड होता है, सबसे नीचे वॉयलेट होता है। ठीक है, ये डिस्पर्जन एंगल होता है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको जानने के लिए। ठीक है, उसके बाद होता है इंफ्रारेड रीजन। अब इंफ्रारेड रीजन क्या होता है, देखिए अब अगर मैं पीछे जाऊं तो यहाँ पर एक एक रीजन होता है, ठीक है, एक इनविजिबल रीजन होता है रेड के ऊपर, ठीक है, जो हमें दिखाई नहीं देता, वो हमारा इंफ्रारेड रीजन कहलाता है। ठीक है, और उसके बाद एक होता है अल्ट्रावायलेट रीजन। अल्ट्रावायलेट रीजन क्या है, जो आपके वॉयलेट कलर के नीचे होता है ऐसे ही यहाँ, जो हमें दिखाई नहीं देता, वो आपका अल्ट्रावायलेट रीजन कहलाता है। ठीक है, देखिए ये रही invisible region of solar spectrum found below the violet region. ठीक है, उसके बाद आते हैं Lenses. देखिए Lenses भी हमारे दो प्रकार के होते हैं, कॉन्वेक्स लेंस और कॉनकेव लेंस। ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस की बात करूं तो वो लगभग ऐसा होता है फिगर में, ठीक है, और कॉनकेव लेंस की बात करूं तो वो आपका ऐसा होता है दिखने में। ठीक है, अब देखिए कॉन्वेक्स के और कॉनकेव के भी कुछ टाइप होते हैं। क्या होता है, पहला एक डबल लेंस होता है कॉनकेव और कॉन्वेक्स में, एक प्लेनो लेंस होता है, एक होता है कैनवेक्सो कॉनकेव और एक कॉनकेव कॉन्वेक्स लेंस भी होता है। ठीक है, ये कॉनकेव और कॉन्वेक्स के टाइप हैं तीन। ठीक है, उसके बाद आता है आपका कंपाउंड माइक्रोस्कोप। देखिए कंपाउंड माइक्रोस्कोप ये होता है एक बहुत छोटी आपको माइक्रोस्कोपिक जो चीज़ें होती हैं उनको देखने के लिए काम आता है। ठीक है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है ये जो मैग्नीफाइड करता है इमेजेस को, बहुत ही छोटी इमेजेस को देखने के लिए। क्यों? क्योंकि जो उसके आई पीसेस होते हैं उनकी जो फोकल लेंथ होती है बहुत ही ज़्यादा लंबी होती है। ठीक है, तो ये आपका कंपाउंड माइक्रोस्कोप होता है। उसके बाद होता है आपका टेलीस्कोप। ठीक है, ये भी आपका इन्हीं Lenses के फिनोमेना पे काम करता है। ये भी एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है जो दूर की चीज़ों को पास देखने के काम आता है। ठीक है, इसमें कर्व्ड मिरर्स होते हैं। ठीक है, यहाँ पर होगा, फिर ऐसे यहाँ होगा, फिर ऐसे यहाँ पर होगा, तो ऐसे अलग अलग होते हैं, एक यहाँ पर होगा आपका। ठीक है, तो अलग अलग जगह पे लोकेट होते हैं। ठीक है, और ये फोकस करते हैं कि गिवन इमेज जो होती है सामने उसको पास देखने के लिए। ठीक है, एक होता है ह्यूमन आई। देखिए अब ह्यूमन आई थोड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जो ह्यूमन आई है, पहले तो आप ये जान लीजिए जो आपकी ह्यूमन आई है ना वो फोटोग्राफिक फिनोमेना पे काम करती है। किस पे? फोटोग्राफिक फिनोमेना।
ठीक है। तो अब देखिए उसमें कुछ सारी चीज़ें होती हैं। सबसे पहला तो जो आपकी आउटर मोस्ट लेयर होती है, ठीक है, वो स्क्लेरोटिक के नाम से जानी जाती है, ठीक है, वाइट ऑफ आई, ये ये आपकी आउटर मोस्ट लेयर होती है, ठीक है। उसके बाद होता है आपका कॉर्निया, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है कि ये होता है कॉर्निया, ट्रांसपेरेंट चीज़ होती है, ठीक है, ये आपका कॉर्निया कहलाता है, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है ये आपका कॉर्निया है, ठीक है, ये। फिर उसके बाद होता है एक्वस ह्यूमर, ये देखिए आपका वाटर लिक्विड होता है यहाँ पे, ये ये आपका एक्वस ह्यूमर होता है। ये प्यूपिल होता है फिर ये आपका, ठीक है, ये आपका प्यूपिल है। येलो स्पॉट यहाँ पर होता है, ये रेटिना होती है जहाँ पर आपकी इमेज बनती है। ये ऑप्टिक कर्व होते हैं, ठीक है, जहाँ से आपकी जो सिग्नल्स हैं वो जाते हैं माइंड में, ठीक है। ये सिलरी मसल होती है, ये ये जो सिलरी मसल है ना, यही हमारी जो इमेज होती है वो कैसी बनेगी, नॉर्मल आई होगी, हमारी डिफेक्टिव आई होती है या फिर अकोमोडेशन ऑफ आई होता है, वो सिलरी मसल पे डिपेंड करता है, ठीक है। अगर ये डिफेक्ट, फिर इनमें जो प्रॉब्लम आती है तभी हमारी जो आई होती है वो डिफेक्ट होती है, मतलब हमें दिखना कम ज़्यादा होता है, ठीक है। ये भी एक इनका रीज़न होता है। फिर एक होता है हमारा वाइट्रस ह्यूमर, ठीक है, यहाँ पर अंदर जेली भरी होती है, ठीक है, जो एक तरह से हमारी ये मान लीजिए कि तरह से कुछ एक Mirror की तरह काम करती है, ठीक है। फिर आयरिस होता है, ये हमारा आई कलर होता है, ठीक है, ये आयरिस, ये जिनसे हमारी आई कलर होती है, ब्राउन होती है, ब्लू होती है, ठीक है, ये इन पर डिपेंड करता है, ओके। उसके बाद एक आपका होता है कोरॉइड, देखिए ये कोरॉइड ये ब्लैक कलर का होता है। फिर ये रेटिना तो आपको बता ही दिया मैंने, बाकी सब लगभग सभी बता दिया, इनमें ज़्यादा आपसे पूछेगा नहीं, बस ये पूछेगा जो इसकी वर्किंग होती है किस पर डिपेंड होती है, फिनोमेना कौन सा होता है, फोटोग्राफिक इमेज का जो उसका फिनोमेना होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये होता है फोटोग्राफिक कैमरा, आपने देखा होगा पुराने टाइम में ये यूज़ होता था। इसमें एक फोटोग्राफिक प्लेट होती थी जो आपकी रेटिना की तरह काम करती थी, जिसमें आपकी इमेज यहाँ पर बनती थी, ठीक है। उसके बाद आता है मैग्नेटिज्म एंड इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। देखिए अगर मैग्नेटिज्म की बात करें तो जो सबसे पहला जो मैग्नेट था वो मैग्नेटाइट था इस दुनिया में, ठीक है, जिसको हम नेचुरल मैग्नेट भी कहते हैं, ठीक है। इट अट्रैक्ट स्मॉल पीसेस, ये एक स्मॉल सा जो मेटल्स के स्मॉल पीसेज होते हैं आयरन वगैरह के, उनको अट्रैक्ट करता था मैग्नेटिक चीज़ों के, ठीक है। साथ ही साथ जब हम इसको फ्री छोड़ देते हैं किसी भी मैग्नेट के, तो जो उसका जो डायरेक्शन होता है पॉइंट, वो हमेशा नॉर्थ साउथ डायरेक्शन होता है, ठीक है। कौन सा डायरेक्शन होता है? नॉर्थ साउथ डायरेक्शन, ठीक है। अब देखिए इसमें अब देखिए कितने अब कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ तरह की मैग्नेट के प्रॉपर्टीज़ हैं। देखिए नेचुरल मैग्नेट है और आर्टिफिशियल मैग्नेट है। अब नेचुरल मैग्नेट क्या होती है आपकी? A magnet which occurs naturally and is not made by any artificial means is called natural magnet, ठीक है। जो आपकी नेचर द्वारा दी गई हुई मैग्नेट होती हैं वो आपकी नेचुरल मैग्नेट होती है। जैसे आपकी अर्थ, अर्थ भी एक तरह की बार मैग्नेट है, ठीक है। अब आर्टिफिशियल मैग्नेट क्या होती है? जो आपकी इंसानों द्वारा बनाई गई होती हैं, ठीक है, जो आपकी नेचुरल मैग्नेट नहीं होती है, ठीक है, वो आती होती है आपकी आर्टिफिशियल मैग्नेट, जैसे आपकी आयरन हुआ, स्टील हुआ, कोबाल्ट हुआ, निकल हुआ, ये सब आपकी आर्टिफिशियल मैग्नेट है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका मैग्नेटिक सब्सटेंस और नॉन मैग्नेटिक सब्सटेंस, ये क्या होते हैं? देखिए, the substance which are strongly attracted by the magnet, ठीक है, जो चीज़ों सब्सटेंस जो मैग्नेट से बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं वो आपके मैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं, और जो अट्रैक्ट नहीं होते हैं वो आपके नॉन मैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं। जैसे आपको पता है आयरन वगैरह बहुत अट्रैक्ट होते हैं, और वुड जो लकड़ी होती है वो आपके अट्रैक्ट नहीं होती, तो वो नॉन मैग्नेटिक सब्सटेंस है। उसके बाद होता है पोल्स ऑफ मैग्नेट। देखिए नॉर्थ नॉर्थ पोल, जो नॉर्थ पोल की अगर हम बात करें आपकी, ठीक है, तो ये कहाँ पर होता है, ठीक है, ये होता है आपके ज्योग्राफिक नॉर्थ, ठीक है, जो आपका नॉर्थ पोल का जो पॉइंट होता है वो ज्योग्राफिक ज्योग्राफिकली नॉर्थ की तरफ होता है, और साउथ पोल का जो पॉइंट होता है आपका मैग्नेट का वो सा, साउथ की तरफ होता है, ठीक है। आपको दिख ही रहा होगा नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ठीक है, ये आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद होता है टेम्प्रेरी मैग्नेट और परमानेंट मैग्नेट, ठीक है। अब देखिए टेम्प्रेरी मैग्नेट क्या होती है, the magnet which can not retain their magnetism for a long time, ठीक है, जो लॉन्ग टाइम के लिए अपनी जो पावर है मैग्नेटिज्म की वो नहीं रख पाती, वो धीरे धीरे अपनी पावर खो देती है मैग्नेटिज्म की। परमानेंट मैग्नेट वो होती हैं जो अपनी जो स्ट्रेंथ है, कैपेबिलिटी है, वो लूज़ नहीं करती हैं, हमेशा उनके पास वैसी रहती है, वो होती है परमानेंट मैग्नेट, ठीक है। उसके बाद होता है देखिए मैग्नेट कंपास, ये पायलट्स और नेविगेटर्स यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको एक ये सर्कुलर ये होता है, ठीक है, उसके अंदर एक ऐसी है कि आपकी सुई होती है, एक तरफ इसमें नॉर्थ होता है, एक तरफ साउथ होता है। जब भी हम इसको फ्री छोड़ते हैं तो हमें इससे ये पता लग जाता है कि किस तरफ नॉर्थ है और किस तरफ हमारा साउथ है, ठीक है। उसके बाद होता है आपका इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी और इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी और इलेक्ट्रिक करंट क्या है, ठीक है। देखिए इलेक्ट्रिफिकेशन दो टाइप का होता है, पॉजिटिवली चार्ज और नेगेटिवली चार्ज, ठीक है। पॉजिटिवली चार्ज का जब उसमें पॉजिटिव आयंस की ज़्यादा हो जाती है वो, और जब नेगेटिव आयंस जब ज़्यादा हो जाते हैं तो आपका नेगेटिवली चार्ज हो जाता है वो, ठीक है। ये इलेक्ट्रिफिकेशन के दो काइंड्स हैं या टाइप हैं, ठीक है। जब कोई भी आपका चार्ज किसी वायर के थ्रू फ्लो करता है तो वो आपका इलेक्ट्रिक करंट कहलाता है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका electric cell. A cell is a device in which potential difference is maintained between its two terminal by conversion of chemical energy into electrical energy. अब इलेक्ट्रिक सेल क्या होता है? इलेक्ट्रिक सेल वो होता है जब आपका जो उसमें पोटेंशियल डिफरेंस होता है किसी भी सेल के अंदर, वो हम मेंटेन करते हैं बिल्कुल बराबरी, ठीक है। किस प्रोसेस से? Conversion of chemical energy into mechanical electrical energy. जब हम केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करके मेंटेन करते हैं पोटेंशियल डिफरेंस को, वो होता है आपका इलेक्ट्रिक सेल, ठीक है। उसके बाद आता है आपका सिंपल वोल्टाइक सेल। देखिए सिंपल वोल्टाइक सेल सन 1800 में पहली बार इन्वेंटेड हुआ था, जो एलेसांड्रो वोल्टा ने इन्वेंट किया था, ठीक है। ये पहली डिवाइस थी जिसमें कुछ कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस बनाया गया था या क्रिएट किया गया था केमिकल एनर्जी की हेल्प से, ठीक है। उसके बाद आता है आपका डेनियल सेल। डेनियल सेल उसके 36 साल बाद 1836 में आया था, जो जे एफ डेनियल ने इन्वेंट किया था, ठीक है। ये वोल्टाइक जो सिंपल वोल्टाइक सेल होता है उसका मॉडिफिकेशन वर्जन था। इसमें जो पोटेंशियल डिफरेंस था वो ज़्यादा कांस्टेंट और ज़्यादा ही एकदम स्टेबल था, ठीक है। उसके बाद आता है आपका ड्राई लेक्लेन, ठीक है, लेक्लेंचे सेल, ड्राई लेक्लेंचे सेल। ये जो सेल होता है, ठीक है, ये नॉर्मली टॉर्चेज में और ट्रांजिस्टर में यूज़ होता है। आपने देखा होगा ये ऐसे ऐसे करके ऐसे आते हैं, ठीक है, यहाँ पर एक ऐसे करके होता है, ठीक है। तो ये आपके ड्राई लेक्लेंचे सेल हैं जो टॉर्चेज और ट्रांजिस्टर में यूज़ होते हैं। उसके बाद आता है बटन सेल। आपने देखा होगा आपकी वॉचेज़ में बटन सेल होता है, वो बहुत ही कॉमनली छोटा एक बटन की तरह एक डिवाइस होती है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में यूज़ होता है, ठीक है। आजकल टॉयज़ में भी यूज़ होते हैं कभी कभार, नहीं तो नॉर्मली वॉचेज़ में ये देख लिया जाता है, ये होता है बटन सेल, ठीक है। उसके बाद होता है लेड एसिड सेल। देखिए ये एक, एक लौता ऐसा सेल है, ठीक है, बाकी में ऐसा केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, पर इसमें क्या है कि केमिकल एनर्जी स्टोर रहती है पहले ही इस सेल के अंदर, और जब भी हमें ज़रूरत होती है तो हम रिकन्वर्ट करते हैं केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है, अपना मतलब यूज़ करने के लिए, ठीक है। उसके बाद जो लास्ट जो आपका पॉइंट आता है वो आता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ठीक है। ये एक ब्रांच ऑफ फिजिक्स होती है जहाँ पर हम डील करते हैं relationship between electricity and magnetism, it is called electromagnetism, ठीक है। तो जो हम इस सब्जेक्ट में, इस ब्रांच में हम इलेक्ट्रिसिटी और जो हमारे मैग्नेटिज्म है उन दोनों के बीच में जो रिलेशनशिप है, क्या रिश्ता है दोनों के बीच में, उसके बारे में अगर हम पढ़ाई करें तो वो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पर जाकर हमारा जो सिलेबस है फिजिक्स का वो कंप्लीट होता है पूरा, ठीक है। और इसके बाद मैं एमसीक्यूज़ की वीडियो डालूंगा, तो यहाँ पर हमारा लगभग पूरा कंप्लीट होगा। सिर्फ अब देखिए दो तीन वीडियोस बची हैं, जिसमें एक तो मैं पहले ये डालूंगा जो हमारे जितने भी मीटर हुए हैं, इंस्ट्रूमेंट हुए हैं, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट की वीडियोस डालूंगा। सेकंड डालूंगा जो हमारी इन्वेंशंस हुई हैं, जो भी हमारे इन्वेंट हुए हैं, ठीक है, चीज़ें उनके बारे में, ठीक है। जैसे हमारा इन्वेंशन हुआ एरोप्लेन का, बॉल पॉइंट पेन का, बैरोमीटर का, बाइसाइकिल का, किसने किया और कब किया, ठीक है, इसके बारे में। दूसरा जो इन्वेंशन हमारे प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, इन सब के इन्वेंशन हुए उसके बारे में। तो ऐसी लगभग दो वीडियो डालूंगा मैं, ठीक है। इसके बाद पर यहाँ पर हमारा जो थ्योरेटिकल सब कोर्स था वो कंप्लीट हो गया है, अब सिर्फ स्टैटिक जीके वाला हमारा कोर्स वो रह गया है, बाकी लगभग पूरा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। और उसके बाद मैं एम सी क्यूज़ की डालूंगा। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आए। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें इस वीडियो को, ठीक है। अगर कुछ कहना चाहते हैं, कुछ सुनना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। और अभी तक अगर आपने पहली बार इस वीडियो पे आए हैं, चैनल पे आए हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए इस वीडियो को और इस चैनल को। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching and Vande Mataram.